हलो दोस्तों कैसे हैं आप सब सौगत आप सभी का कॉमिक वोल्ड चैनल पर तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं तुलसी कॉमिक्स में हार और जीत हार और जीत कथा शशिकान्त संपादन प्रमिलाजयन चित्र तक्षिला दंश नामक छोटे से राज्य के स्वामी होते हुवे रतन सिंग वी रेवं स्वाविवानी राजा थे जुगना उन्होंने सीखा नहीं था अपने इसी सवाव के कारण में पड़ावसी राजाओं के आखों के आखों में कांटे की तरह चुपते थे एक दिन उन्हें कुंडल पुर नरेश जोहर सिंग का संदेश मिला रतन सिंग हमारा आदेश है कि आप अपनी पुतरी मडी बाला का विवा हमारे साथ करते हैं अन्धा यूति के लिए तायार रहें जोहर सिंग पत्र पढ़ते ही रतन सिंग का चहरा चठान की तरह सक्व गया उन्होंने पत्र को तक मौत का सन्नाटा छागे यह सन्नाटा रतन सिंग की आवाद से टूटा सेना पती उत्री सीमा परियुति की तयार एकि जाए जो आग्या महाराज सहसा ही ऐसा निर्ण है क्यों अन्यदाता महामंत्री जोहर सिंग न हमारे पौरुश वीर्था और साविमान को चुनौती दि किन्तो वे अपने देश की आन के लिए मर तो सकते हैं महामंत्री शमा करें महाराज परंतु ये बुद्धिमानी नहीं कही जाएगी चुप रहो महामंत्री तुम अच्छी तरह से जानते हो कि हमें कायरता से घर्णा है ऐसा कहकर महाराज रतन सिंग सिंगासन से उड़ गए वो महल में पहुँचे तो महाराणी वीरा भाई से उनके चेहरे के भाव छुपे नहीं रहे गए स्वामी ऐसा लगता है जैसे आज किसी ने आपके सौबीमान को छलनी करने का प्रत ने किया है तुमारा गतन सत्य है प्रिये जोहर सिंग की तो आयू भी पचास वरस्चे उपर है प्रशन आयू का नहीं आत्मसम्मान का है रतन सिंग ने पूरी बात बताई और फिर हमारे बंश में तो विबा के डिये स्वेमर की ही परता है आप कहें तो मैं मडी बाला से बात करूँ मुझे विश्वास अपने देश को रक्तपाथ से बचाने के लिए वह है सुनते ही रतन सिंग की आँखें अंगारों की तरह तहक उठी तो मैं लज्जा आनी चाहिए मारानी व और हम ऐसा होने से पहली या मस्तक अपने हाथों से काट डालेंगा महारानी मडी बाला पड़ते के बीचे से यह सब सुन रही थी ओ राज पर ये विपत्ती मेरे कारण ही आईगी पिता जी मेरा निवेदयन की अब आप इस चिंता को त्याग दे मैंने इसका निवारन सोच लिया है वह क्या पुत्री मैं अपने प्राणों को त्याग दूँगी पिता जी मैं नहीं रहूंगी तो युदिक ऐसा राजपूत की बेटी होकर तू आत्मघात करेगी पिता जी कितनी कायर है एक राजपूत करन्या शत्रों के डर से आत्मत्या करेगी होना तो ये चाहिए था कि तूँए विरांगना की तरह ये तो भूमी में शत्रों से लोहा लेती शमा चाहती हूँ पिता जी मैं एक पल के लिए अपने कर्तब को भूल बैठी थी पिता जी मैं वचन देती हूँ मेरे जीवित रहते जौड सिंग हमारे देश का मान भंग नहीं कर सकेगा हमें परसन्न तो हुई पुत्री और आज ये सुनकर मेरा मेरी कोग भिधन हो गई बेटी वीरा बाई ने पुत्री को सीने से लगा लिया मड़ी बाला ने अगले दिन अपनी साखी चंदरकला को सब कुछ कह सुनाया मैं इस विशे में तेरी सम्मती चाहती है तुमारा नड़ने बुरा नहीं राज कुमारी किन्तो जौड सिंग की सेन शक्ती यदि हम कुछ नहीं कर सकते तो यह दुभूमी में अपने प्राण तो दे सकते है प्राण इतने सस्ते तो नहीं होते कि उन्हें यूँगी गमा दिया जाए मैं समझी नहीं चंदरकला सखी वीरता तो तब है जब अपने प्राण कमाने से पहले जौड सिंग के प्राण ले लिये जाए ये कैसे हो सकता है चंदरकला बिलगुल हो सकता है मणी बाला उसके लिए मैंने एक युक्ती सोची है तब चंदरकला उसे युक्ती बताने लगी उदर रतन सिंग जब सोकर उठे तो सेवक न उन्हें एक पत्र दिया महराज यह पत्र राजकुमारी जी के कक्षिते मिला है कैसा पत्र दिखाओ पिता जी मैं चंद्रकला के साथ कुछ समय के लिए राज्य से बाहर जा रही है किन्तो इस निश्चे के साथ की मैं जोर सिंग को समवत करके ही वापिस लोटूंगी पत्र पढ़ते ही रतन सिंग के आँखों में आसू आ गए तूने ऐसा निश्चे क्यों कर लिया बेटी मेरे कहने का आश है यह तो नहीं था वीरा बाई ने अभी पत्र को पढ़ा उसने अपने पती को समझाया आपको तो अपनी बेटी पर गर्व होना चाहिए था और आप रो रहे हैं यह तो सोचो प्री है कि अभी मड़ी बाला की आयू ही क्या है और वो हमारी कलोथी बेटी है तो क्या हुआ आप तो जानते हैं कि बश्यस्त्र कोशल यवाम योतिकला में पूरी तरह निपोड है यदि हमने इतने कट्व शब्द ना कही होते तो कदाचित्व ऐसा ना कर दी उधर कुंडल पर में दूत न जौड सिंग के समुग उसी पत्र के तुकडे रख दिये हम पूस्ते हैं दूत कागज के इन तुकडों का क्या और्थ है शमा करें अन्य दाता ये तुकडे उसी पत्र के हैं और रतन सिंग ने यही जवाब भेजा है सुनते ही जौड सिंग के आँखों में कुरोद के शोले भड़ा कुठिव है कुरोद में भर का चलाया उस चीटी जैसे इनसान की यही मत सेना पती आज्या महराज दंश राज को इसी समय धूल में मिला दिया चाए जैसे आज्या महराज और उस घमंडी रतन सिंग का सिर्फ काट कर हमारे सामने लाया जाए ठीक है महराज दूसरी ओर मणी बाला इवर हम चंद्रकला राज कुमारों जैसे वेश में गोणों पर सवार होगा राजदानी से निकिन चंद्रकला मुझे भैया है कि कहीं जहार सिंग हमारे राजबत अतकाली आक्मन ना कर दे नहीं तो रंती ऐसा नहीं होगा राजकुमारी राजकुमारी जी सबसे पहले हम सेनापती को ही निशाना बनाईए ठीक है न हाँ ये ठीक रहेगा कम से कम कुछ समय के लिए तो युद रुख जाएगा प्रभात होने से पूर्व दौनों सखियों ने कुंडलपूर नगर में प्रिवेश किया कुंडलपूर एक पाड़ी पर इस्तित था नगर के चारों और भी पाड़ियों की शंकला थी दौनों व हमेशा पीछे ही रहता है यदि इन दौनों को काबू में कर लिया जाए तो इनसे बहुत से रहसे प्राप्त किया जा सकते हैं मैं तैयार हूं चंद्रकला तो चलू दौनों सखियां हाथों में रसियां लेका अलग-अलग दिशाओं में बढ़ दे फिर दौनों ने रसियो प्रशनों के उत्तर चाहिए पहला तुमारे सेना पती का निवास इस्थान कहा है और दूसरा किले में प्रवेश करने का गुप्त मार्क यदि तुमने इन प्रशनों का उत्तर नहीं दिया तो मैं तुमारा सर धर से अलग काड़ूंगी नहीं ऐसा मत कीजिए हम आपके प् प्रते एक समय साधू पुरूश में दो सैनी का धिकारी रहते हैं और सुरंग का मुँ किस प्रकार खुलता ये वही बता सकते हैं पूरी जानकारी हासिल करने के बाद उन दोनों ने सैनीकों को ठिकाने लगा दिया शक आये शत्रू को जीविच छोड़ना घा तक होता है अ अब हमें इनकी लाशे मी ठिकाने लगा देनी चाहिए यही ठीक रहेगा चंद्रकला दोनों ने उन सैनीकों की लाशों को पत्थर से ढखना शुरू कर दिया और पता नहीं था कि सैनीकों का तीसरा साथी उन्हें देख रहा है निश्चित ये शत्रूधेश के गुपते च है उधर दोनों सैनीकों की लाशों को पत्त्रों से ढखने के बाद राजकुमारी जी ये इस्थान हमारे लिए सुरक्षित नहीं है फिर तो हमें इसे ततकाल छोड़ देना चाहिए उसी समय सामने से आते को सैनीकों को देखकर दोनों चौक पढ़ी समय नहीं हमारा साथ ही नहीं दिया सकी अब हमें निश्चीती गिरफ्तार कर लिया जाएगा गवराओ मत सास से काम लो इन तलवारों को रहते हैं हमारा कुछ भी ने विकार सकते राजकुमारी जी दोनों ने अपने अपनी तलवारे मयान से बाहर ने कार लिए निकट आगर सैनीकों ने दोनों को कर लो सैनीक आगे बड़े मणी वाला व चंद्रकला की तलवारे चमक उठी दो सैनीक धर्ती पर गिरे इसके उपरान चार और भी सेना नायक भैबी ठोकर भागा तलवारे हैं या बिजलिया मुझे तो रंती बुरी तुकडी पुलानी होगी थोड़ी देर बाद जब वे तुकडी लेकर वहां पहुचा तो मणी वाला व चंद्रकला वहां नहीं थी बहुत दोनों छुपी थी खने जंगल में मैं तो ठक गई हूं चंद्रकला थोड़ा आराम कर लें राजकुमारी जी उसी समय निकटी कहीं शेर की दाड़ सुनकर वे दोनों चौक पड़ी बहा युवक प्राण अक्षा के लिए जल्दी से एक व्रक्ष पर चड़ गया शेर भी व्रक्ष के निकटा कर रुप गया युवक का दुरभाग के जिस शाका पर बैटा था वह कमजोर थी युवक का बोज ना जेल पर शाक के तूटते युवक नीचे गिरा निकटी खड़ा शेर उस पर युवक पर टूट पड़ा किंतु वह युवक को दबोज पाता उससे पहली चंदरकला एवं मणी वाला के भालों ने सौरी बाड़ों ने उसे बुरी तरह से बेट दिया शेर दो चार पर के लिए जट पटाय वर्शान तो गया मेरे प्राण बचाकर आप दोनों ने मुझे पर जोपकार किया उसे मैं कभी नहीं बोल सकूँगा वस्त्रों और भैवार से तो आपको यी राजकुमार राजपुरुष लगते हैं ठीक कहा आपने मैं राजकुमार अश्विनी हूँ कुंडल पुर नरिश जोहर सिंग का पुत्र हूँ किन्तु आप कौन से देश की राजकुमारिया हैं और आप दोनों ने ये पुरुष वेश्कियों धारां का रखा है उसकी विलिष्ण गुद्धी देखर मडी बाला वा चंदरकानता दोनों ही चौक पड़ी चंदरकला ने मडी बाला अपना वास्त्विक परीचय दिया फिर तो आप हमारी अतिती हुँ ही राजकुमारी जी अतिती नहीं, शत्रु गहे राजकुमार मैं अपने देश से कुंडलपूर का विनाश करने ही निकली हूँ कहते ही मड़ी बाला ने अपनी तलवार म्यान से खेंच ली यदि पता होता कि आप कुंडलपूर नरेश की इकलोते पुत्र हैं तो मैं कदा भी आपके प्राणों की रक्षा ना करती अब भी क्या बिगड़ है राजकुमारी यदि हमारी मिर्त्यू से आपका प्रतिजो शांत होता है तो उड़ा दीजी हमारी सर को बैसे भी अब आपके बेना हमारा जीवन संभव नहीं राजकुमारी जी आपके सौंधर रेन पागल बना दिया हैं राजकुमार यदि कुंडलपूर की सेना हमारे देश पर आकमन ना करने का वचन दे तो हम यहां से चली जाएंगे चंद्रकला हम वीर पिता की कन्या हैं ऐसा कहकर तो हम अपने सौंधर विमान को गिरा रही हूँ हम बचन देते हैं राजकुमारी जी कि आपके सौंधर विमान को कोई चोट नहीं पहुचाएंगे किन्तू और हम ये भी वचन देते हैं कि हमारी सेना दंश देश पर आकमन नहीं करेगी आपके वल हमारी लोटने की प्रतिक्षा करें दूसरी और राज धर्बार में सेना पती हमारी सेना संधय से भूरवी दंश देश के लिए परस्तान करेगी जैसी आग्या महराज उसी समय राजकुमार ने तरवार में प्रिवेश किया शमा करें पिता जी अब यह आकमर नहीं होगा क्यों? पिता जी यह युद्ध गदा भी नहीं होगा सेना युद्ध के लिए परस्तान नहीं करेंगी पिता जी कुंडलपुर का भाविशासक होने के कारण इस युद्ध को रोकने का अधिकार मुझे भी है और तुम्हें ये अधिकार हमारी मिर्थ्य के बश्चाती मिलेगा युवराज सैनिकों युवराज को नजर बंद कर दिया जाए आदेश पाते ही दो सैनिक आगे बढ़े उसी छण राजकुमार अश्विनी नबड़ी फुर्ती से अपनी तलवार खींच दी राजकुमार अश्विनी की तलवार यमराज के पाश की तरह घोंग गई क्या तुमारा ऐसा तो सास सैनिकों फिर तो बहुत से सैनिक आगे बढ़े तलवारे बिज्रियों की तरह चमकने लगी दरबार रड भूमी बन गया राजकुमार भुट्टों की तरह सैनिकों की स्रूर आनने लगी किन्तु वे आखिर अकेला था राजकुमार सैनिकों से जूस्ता हुआ खिड़की तक पहुचने का रास्ता बनाने लगा किन्तु वे आखिर अकेला था अब मुझे यहां से निकल जाना चाहिए अंत मैं राजकुमार खिड़की से नीचे गूदा और घोड़े पर बैटका सैनिकों की नर्जों से ओजा लोगे दूसरी और मणी वाला वचंदरकला उसी जंगल में वैटी किसी योजना पर विचार कर रही थी तबी रक्त में सैनित तलवार लिए राजकुमार वहां पहुचा राजकुमारी यह रक्त रंजित तलवार साक्षी है कि हम अपने वचंद का पालंग कर रहे हैं आज चर रहे हैं तब राजकुमार न विस्तार पूर्वा सब कता होने क्या सुनाई आपने अपने पिता से वित्रो कर दिया राजकुमार केवल आपका विश्वास जीतने के लिए राजकुमारी किन्तु इसका पढ़नाम यही एक ऐसी चीज़े जिसकी चिंता वीर पोष्टों को कभी नहीं होती राजकुमारी विश्वास कीजिए आप इस अभियान में मैं भी आपके साथ हूँ यदि युद्ध बंद नहीं हुआ तो मैं आपके साथ चल कर आपकी ओर से युद्ध करूँगा देखा मणी बाला अपने सौंदर के जादू का कमाल तुमारी लिए युवराज भी विद्रोही बन गए चर चुप रह शयतान दूसरी और राजदरबार में महाराज जोहर से शमा करें महाराज एक साधरन बाला के लिए के लिए युवराज का अपमान उचित नहीं था साधरन बात के लिए साधरन बात महामंतरी उसने हमारे सम्मान और सिंगासन को चनौती दी थी चाहे कारण कुछ भी रहो महाराज किन्तु युवराज कई विद्रोह करना राज के लिए उचित नहीं हम जानते हैं और ये भी जानते हैं कि विद्रोहियों का असर कैसे कुछला जाता है महामंत्री हमारी सेनाई दंशिद्यराज पर आक्रमण के लिए तुरंत कूछ करें उधर जब आक्रमण का समाचार महाराज रतन सिंग को मिला तो उनके चैरे पर चट्टान जैसी कटोड़ता हो भराई सेनापती शत्रू के आक्रमण कम्मू तोड़ जवाब दिया जाए आप निशिंद्रा है महाराज हमारे वीर सेनिंग मात्र भूमी की रक्षा के लिए पने प्राणों की बली दे देंगे महामंत्री मडी बाला इवाम चंद्रकला के बारे में कोई सूचना प्राप्त हुई नहीं महाराज गुप्त चन निराश होकर लोटाएं दूसरी और एक गुफा में वेटे राजकुमार को जब सेना के प्रिस्तान का समचार मिला तो राजकुमारी जी आज मैं कुंडलपुर में रक्तिक नदियां बहा दूँगा आप अपना धैरे खो रहे हैं राजकुमार जी ये तो सोचिए कि आप अकेले इतनी विशाल सिना का सामना कैसे कर सकेंगे नहीं कर सकेंगे राजकुमारी जी किन्तु हम आपके लिए अपने प्रांट तो देही सकते हैं मेरे विचार से अब हमें अपने राज्य में पहुँचकर शत्रू का सामना करना चाहिए उसी समय कुंडलपूर राजी की सेना बड़ी तेजी से दंश राजी की और बढ़ रही थी सेम जवार सिंग भी एक हाती पर सवार थी कुंडलपूर नरेश की जै ऐसा तो नहीं कि युवराज कुंडलपूर से निकल कर हमारी किसी शत्रू से मिल गया हो इधर युवराज जश्वनी मणी बाला एवं चंदरकला साहीत कुंडलपूर पर कुंडलपूर राजी की सीमा पार कर रहा था बस अब आई पहुँचे उधर युद्ध भूमी में जाने से पूर रतन से यदि ऐसे समय में हमारी पुत्री मणी बाला भी हो होती तो कितना अच्छा होता इश्वर करें आप युद्ध भूमी से विज़ाई हो कर लोटें उसी समय मणी बाला वहां पहुँच गई प्रणाम पिता जी प्रणाम मा आ मेरी बेटी पिता जी कुंडलपूर के युवराज अश्वनी भी हमारे साथ आए और आपसे मिलना चाहते है सुनकर रतन सिंग चौंक पड़े कुंडलपूर के युवराज शत्रू पुत्र उस ग्रिष्ट जोर सिंग का भीटा मडी बाला ने सारी बात बताई युवराज शत्रू पुत्र होते हुए भी हमारे मित्र है पिता जी राजनीती के अनुसार ये एक शुब समाचार है पुत्री उन्हें आदर सहीत ले आओ जी अच्छा पिता जी तब युवराज अश्वनीने कक्ष में प्रवेश किया हम तुमारा स्वागत करते हैं युवराज इस धरम युद्ध में मैं आपके साथ हूं महराज इधर कुंडलपुर की सेना ने दंश राजी की सीमा पर अपने खेमे गाड़ दिये एक गुप्तचर ने तब ही जौर सिंग के खेमे में प्रवेश किया एक विशेश समाचार है महराज युवराज दंस नरेश रतन सिंग से मिल गए हैं असंबव ऐसा कैसे हो सकता है महराज मैंने राजा रतन सिंग और युवराज को राज महल में एक साथ निकलते देखा है सच कहता हूं जो और सिंग को लगा जैसे उसकी सिर पर किसी ने हतोड़ा दे मारा हमें भी ऐसी ही अशंकाथी गुप्तचर एक समाचार ये भी है महराज कि युवराज खुद अपनी ही सेना के विरुत युद करेंगे युवराज अश्वनी मणी बाला और चंद्रकला तीनों एक साथी युद के लिए तयार होकर गोड़ों पर सबार होई आज हम धन होई युवराज और आप स्वबागशाली भी है महराज आपके कुल में मणी बाला जैसी विरांगना ने जनम लिया और ये मेरी सखी चंद्रकला इसके रण कोशल को देख कर तो आप धन्ग रह जाएंगे युवराज उदर महराज जोहर सिंग बेटे के ब्योग में असस्त हो गए सेना पती असस्तता के कारण हम युद नहीं करेंगे अथा सेना का संचालन तुमारे हाथों में ही रहेगा जैसी अग्या महराज सेना पती ने युद के तैयारें शुरू करवा दी अगली प्रातहा दौनों सेनाओं ने युद के बिगुल बजा दिये जार जिंग अपने शिविर में चिंता ग्रस्त बैठे हुए थे एक और युद नी थी दूसरी और पिता का धर्म किन्तो इस समय हम पिता के ही धर्म का पालन करेंगे बिगुल बस्ते ही दौनों और की सेना एक दूसरे पर भूगे भेडियों की तरह तूट पड़ी दंश दंश राज की सेना अच्छी वर सुगठित वियू रचना की कारण कुंडलपुर की सेना पर भारी पड़ने लेगी रतन सिंग का युद्ध अनुवव युवराज अश्वनी की अतुल भीरता और मड़ी बाला वचंद्रकला के अचूख निशानों ने शत्रू सेना में त जरे कात रही थी उधर युवराज अश्वनी कुंडलपुर के सेना पती के सामने जा पहुंचे क्या बात है सेना पती आपने मुझे सामने देखकर अपनी तलवार क्यों नीची कर ली आप कुंडलपुर के भावी शासा गये युवराज मैं आपका सम्मान करता हूँ आप पी उसी धरम का पालन की जो मेरा वार रोकिये फिर तो युवराज और सेनापती जीवन का मो त्याक कर एक दूसरे से जूजने लगे या इदार राजकुमारी मड़ी बाला और चंद्रकला अपने घाह तक अपने अचूग बाणों से शत्रों का सर्वनाश करने में लगी हु सेनापती मारे गए बावो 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 समाचा और जोहर सिंग को मिला ये तूने क्या किया बेटे अपने ही सेना पती को माड डाला हमारी विवश्ता यह है कि हम तुस्से युत नहीं कर सकते जिन हाथों ने तुझो गोधी में खिलाया है वे तुझ पर बार करने के बीच में होगा तुम बीच में मताओ नहीं नहीं जोड सिंग बेर पुरुष युदि से मूह नहीं मुड़ा करते युवराज की बाद में सुझना पहले मुझ से युद करो चलाओ तलवार रतन सिंग आब ये युद पिता और पुत्र का हो गया है तुम अपनी जान गव पर चलने वाले राजा को चनौती दे रहा हूँ यदि दुरबाग से वह राजा मेरा पिता है तो भी मैं युद करूँगा मैंने राज कुमरी को वचन दिया है कि मेरे जीते जी दंश राज कुंडलपुर के अधीन नहीं होगा इसलिए युद कीजिए या फिस सेना लेकर वापिस लोट जाएए दंश राज सतंत्र है और सतंत्र ही रहेगा तेरा इतना साहस कि मुझे वापिस लोट जाने को काहे ले समाल यवार पिता पुत्र के बीच अत्यंत भ्यानक युद्ध छड़ गया टन खन अतन सिंग भी देखकर चिंतित होटे मैंने ऐसा तो नहीं च लोग दिया और तलवार फेक दिए उठो पुत्र इस युद्ध में विजय शरीत तो महीं मिलिए अब अब हम हार गए पुत्र और अपनी सेना के साथ अभी वापिस लोट रहे अब हमें विजय नहीं चाहिए जौर सिंग ना युद्ध समाप्ति की गोश्णां की युद् पात के किये छमा मांगते हैं और आपकी तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाते हैं आज हम अपनी मित्तरता को रिष्टेदारी में बदलना चाहते हैं यह तो हमारे लिए परसंदात की बात है जौर सिंग और उसी दिन शाम को दंश राज और कुंडल पुर घनिष्ट संबंद मे बंद गए शैनायों की गुंज न दौन और राज्यों के बीच बन गए रिष्टेदारी की घोशना कर दी विवा के अगनी कुंड में दो राज्यों की दुश्मनी जलकर राक हो गई बाद में युवराज अश्वनी का राज्य भी शेक कर दिया गया समाप्त तो चलिए द अगली कॉमिक्स में अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद